Nios के करेक्रम में आपका स्वागत है सिक्षारतियों, आज हम उच्चतर माद्यमिक स्तर पर एक पार्ट सोचना प्रवध्योगी की स्वरूप और विकास पर, स्वरूप और महत्यूप पर बाचीत करने जा रहे हैं आज जानते हैं कि सोचना प्रवध्योगी की छेतर में लगातार विकास हो रहा है और इस विकास को किस तरह से समझा जाए इसके बारे में हम विश्तार से बाचीत करेंगे इस बाचीत के लिए हमारे साथ हैं दॉक्टर सूरेनाथ सिंग वरिष्ट पत्रकार जनसत्ता में इस कारेक्रम में आपका स्वागत है धन्यवाद तो आप सूचना क्रांती के बारे में क्या बताना चाहेंगे शिक्षार्थियों को अगर कहा जाए तो यह युग यह जमाना यह समय सूचना प्रद्योगी कही समय है जितनी तेजी से सूचना प्रद्योगी के छेतर में विकास हो रहा है शायदी किसी और छेतर में हो रहा है इसका पहला कारण तो यह है कि हर कोई तुरंट सूचना चाहता है हर छेत्र में सूचना चाहिए चाहे वो उद्यो का छेत्र हो शिक्षा का छेत्र हो या समचारों का मामला हो हर छेत्र में हर आदमी सूचना के लिए लालाइत रहता है उत्सुक रहता है जानकारी चाहिए उसको हर समय तो उस धंग से पहले के जमाने में क्या होता था कि अखबार होता था एक माध्यम जो लोगों तक पहुँचता था और सुचना पहुँचती थी समचार पहुँचते थे अब दूसरे तरह के साधन आ गए है जैसे टेलिविजन है इंटरनेट के जरिये या मुबाइल पर बहुत सारी चीज़े आ रही है तो सुचना के शेतर का बहुत तेजी से विस्तार हुआ है और उसका फायदा भी हुआ है विस्तार होने से फायदा ये हुआ है कि हर व्यक्ति हर चेतर में जिसी शेतर में लगा हुआ है अपने मतलब की चीज़ें जो उसको चहिए जानकारी वो सुचना के माध्यम पर उपलब्ध हो जाती है इंटरनेट के जरिये से जैसे एक व्यापारी है, व्यापार के छेत्र में उसको अपने उद्योग को आगे बढ़ाना है, अपने कारोबार को आगे बढ़ाना है, तो वो सूचना प्रोध्योगी के जरिये अपने विग्यापन देता है, या दूसरे उसी अपने ही छेत्र से जुड़ी हुई चीजों को जानकारी लेता है लोग कहां क्या क्या कर रहे हैं क्या हो रहा है तो जानकारियां लेके और फिर वो अपने ढंग से उसमें नैने ब्रयोग करता है और उसको आगे लेके जाता है तो यह सुचना प्रोधिवगी का महत्त्व है इसमें जैसे अभी आपने बताया कि आर्थिक चेत्र हो या फिर समाजिक चेत्र हो मनुरंजन का चेत्र हो अलग-अलग चेत्र में हर जगह पैट सुचनकरांती की है और हम यह उमीद भी करते हैं कि कि इंटरनेट के माध्यम से हमें सबकुछ JAYермकारी मिल जाए तो क्रांथी इसी रूप में है कि हम से मिर्वर हो गए और अनेक कंपनियां इस में आ गई है उनमें भी एक होड नजर आ रही है क्या हां कंपनियों में होड है कंपनियों में देखिए इसके दो दो मैं स्वरूप देखता हूं होड दो रूपों में एक तो संचार माध्यमों का अपना होड है जो संचार माध्यम है उनका होड है जैसे टेलिवीजन है या इंटरनेट पर बहुत तरह के कारिक्रम जैसे बह ट्यूबlar जो ​​फो爸爸 वह सब्स्साइब थ्यास्ती व्याजीओ पर शुलां कि घंञें हैं जहे बाहुं जिआ होे चणंस Κारुबूए कर रहें लिए सब्सक्राइब कर रहे हैं क्यों इसको अपकिली और हिसे नियुक्ञट में प्रतिसपर्दा है कि हम कैसे गुणवत्ता एक अच्छी कमीज बनाएं उसकी सिलाई अच्छी हो उसका कलर अच्छा हो और ग्राह को संतुष्ट करें तो ये मुखे गुण है और उसको लेके खोड़ है कि कैसे हम कम कीमत में बढ़िया चीज उपलब्द करापाएं अब उसके लिए होता क्या है कि संचार माध्यम कैसे इसमें आपका सहयोगी बनता है कि आप विग्यापन देते हैं विग्यापन के जरीए बढ़ चड़के अप अपनी उसकी क्वालिटी उसकी गुणवत्ता के बारे में बताते हैं उसके रंग उसके तमाम जो खासियत होती हो विग्यापनों के जरीए जारी करते हैं अब विग्यापनों का स्वरूप क्या हुआ एक तो प्रकाशित करते हैं आप विग्यापन या वीडियो के जरीए विग्यापन देते हैं विग्यापन होता है कि आप खुद दावा करते हैं उसपर जाकर है जो कंपनिया हैं बहुत सारी आप देखते होंगे कि आपके mobile पर विग्यापन आते रहते हैं कंपनियों के कि फला चीज खरीदिये, इसमें ये विशेस्ता है, अब उसमें आप खुद अपने सवाल भी पुन से पूछते हैं, कि इसमें क्या खास बात है, तो आपको जवाब भी तुरंद कर तुरंद मिलता जाता है, उस हिसाब से आप तै करते हैं, कि ये चीज हमें खरीदनी तो इसमें इस तरह से एक होड, एक प्रतिसपरधा जो है, एक ग्रहक के पक्ष में जाती है, कि ग्रहक को अच्छी से अच्छी चीज, अच्छी गुर्वत्ता की चीज मिलती है, तो इस हिसाब से संचार माध्यम आपके लिए आम आदमी के लिए बहुत उपयोगी सावित ह हुआ है, इसमें एक महत्वपूर्ण उपक्ष है कि एलेक्ट्रोनिक का उप्रियोग बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, संचार को आगे बढ़ाने के लिए, जिसमें सेटेलाइट से लेके इंटरनेट बहुत सारे साधन है, तो उसमें आप विद्यारतियों को क्या बतान के लिए, संचार माध्यमुग में गुणवत्ता जैसे पहले क्या होता था, कि दूरदर्शन चलता था, तो आप देखते थे कि उस तरह से क्वालिटी नहीं आती थी, उस तरह से नचित्र आते थे, अब HD और क्या कहते हैं, जो LED इस तरह के जो किस विधाएं आ गई हैं, त उपर एक सेटिलाइट छोड़ते हैं, उपगरा छोड़ते हैं, जहां पर की एक कंप्यूटर लगा होता है, उस कंप्यूटर में हम यहां से चीजें भेजते हैं, जिसको अपलिंकिंग कहते हैं, यहां से आप वहां पर भेजते हैं चीजें और फिर वहां से इस प्रितिव होती है तो यह जैसे रेडियो है या टेलिवीजन है तो यह सारे प्रसारान उसी के माद्यम से होते हैं रेडियो में दो तरह का है एक तो इनका अपना मीटर पर यह काम करेंगे, एक होता है, जैसे FM रेडियो है, तो FM रेडियो सारे उपगरा के जरी यह काम करते हैं, क्योंकि आप यहाँ से धोनी, वो से क्या होता है, उसके तरीका यह होता है, विध्यार्थीओं को समझने की बात है, कि जैसे हमारी प्रिथवी गोल है, घोल है तो उसकी क्वालिटि बहुत अची होती है, जब प्रिफवी के अच्छा में तरणगे चल रही होती है, तो कभी बादल है, हवा है, बारिश है, तो उसमें आपका रेडियो पकड़ने में मुश्किल करता है तो इसलिए अब सेटलाइट पर लोग जाने लगे हैं तो FM का जो रेडियो है वो सीधे उस पर चलने लगा तेलिवीजन के जो कारिक्रम है तेलिवीजन के कारिक्रम उपग्रह के जरिये ही काम करते हैं बहुत सारे मित्रों से जुड़े हुए हम बात कर सकते हैं यहां तक की जो सेलूलर फून है जिसको हम मुबाइल फून कहते हैं वो उपग्रह के जरिये ही चलते हैं क्योंकि हर जो कमपनी है वो अपना एक वहां पर स्लाट लेती है एक जगह लेती है और उस जगह पर आपकी सारी जो सूचनाएं हैं वहां पर जमा होती है और वो सूचनाएं फिर आप तक आती हैं तो यह सब चीजें हैं जो आप इमेल भेजते हैं वो भी सिट्रिलाइट के जरिये ही जाता है इसमें जो साधनों का प्रियोग हुआ उसकी वज़े से संचार और आसान हो गया और क्वालिटेटिव भी हो गया इसमें एक महत्वपुर्ण जो सवाल है कि इसका लाब कहां कहां मिलता है उस पर थोड़ी सी चर्चा करना चाहेंगे संचार माध्यमों का लाब अब तो ये है कि दुनिया का प्रयास ये है कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति ऐसार ना बचे जो संचार माध्यमों से उसका जुडाव ना हो यह वो खेतिवारी का मामला हो हर किसान तक अब ये सरकार भी खोदी ओजनाय चलाती है जो कि satellite मतलब mobile के जरिये आपको बहुत सारी जानकारियां दी जाती है जो क्या करते हैं help line शुरू की जाती है आपको खेती बाड़ी से संबंदित help line पर बात करनी है आप अपने mobile के जरिये sms करके या phone करके जानकारियां ले सकते हैं वैसे ही जैसे जो पढ़ाई लिखाई करने वाले लोग हैं आप देखिए शिक्षा के छेत्रे में तमाम विश्व विद्याले आपका मुक्त विद्याले संस्थान जो है वो पाठिक्रम अपने वहां पर इंटरनेट पर लोड करता है बहुत तरह के वीडियो लोड करता है त तो उस मोबाईल सेट पर अपना लॉग इन खोलते हैं और वो अपना चैप्टर पढ़ लेते हैं या बीच बीच में तो यह सुविधा उनको हुई है इसका मतलब कि शिक्षा के प्रचार प्रसार में बहुत बड़ा योगदान है इसका अब तो यह है सरकार भी चाहती है जिस तरह से हमारे देश में आबादी बढ़ी है उसमें अब यह माना जा रहा है कि संभव नहीं है कि हर व्यक्ति को परिसर में हर विद्याले में किसी संस्थान में शिक्षा दी जा सके बहुत खर्चिला काम हो गया है तो अब परिसर मुक्त बनलब ओपन लर्निंग पर ज अब करते हैं याँ तक कि हैर एंजुकेसन में तमाम विश्व विद्याल एब अपना ओपन लर्निंग का कारिक्रम चलाते हैं यूजी सी ने यूजी सी ने बहुत बड़ा बड़े पैमाने पर प्रोग्राम बनाया हुए है जो कि कि किसी विश्व विश्व विद्याले के विद्यार्थी हो अध्यापक हो उस पोटल पर जाके देख सकते हैं सीख सकते हैं समझ सकते हैं आप ओपन ओपन इस्कूल जैसे जिससे आप जुड़े हुए हैं वहाँ पर कितनी सारी चीजें आपको कोई जरूरत नहीं है कि हर समय आप वहाँ पर उपके कार्याले जाएं त तो यह बहुत ही एक शशक्त माध्यम के रूप में सामने आया है बहुत बहुत जरूरी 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 चीजे सूचना प्रोद्योगी की सिख्षा के प्रसार में तो मतलब वर्दान साबित होने जा रहा है कि आप घर बैठे हर समय चलते फिरते आप पढ़ाई कर सकते है कोई जरूरी नहीं है कि आप कक्षा में बैठके ही पढ़ाई करें अध्यापक से ही सीखें इसी तरह से मनुरंजन के छेतर में हैं पहले क्या होता था यह आपको एक जगह जाना पढ़ता था चाहें नाटक देखने जाना पढ़ता था या कोई और संगीत के कारिक्रम है द तो आप अपने मुबाइल पर या घर पर आपके घर के टीवी में भी टेलिवीजन में इंटरनेट से जोड़ के आप नई से नई फिल्मे देख सकते हैं वैसे ही आप चलते फिरते सुनते रहते हैं फिल्मे देखते रहते हैं आपको सिनेवा हॉल जाने की जरूत नहीं पड़ती है तो यह एक क्रांती हुई है सबसे बड़ी चीज एक यह है कि सामाजिक जागरूकता लाने में बड़ा बड़ी भूमिका रही है सामाजिक और राजनितिक जागरूकता लाने में कैसे भूमिका रही है संचार माध्यमों की भूमिका सामाजिक जागरूकता और राजनितिक जागरूकता लाने में तो बहुत ही महत्पूर भूमिका रही है बहुत सारे मामलों में हम समाजिक अंध्विस्वासों और समाजिक कुरुतियों से जो जकड़े हुए थे बहुत सारी चीजों को एक रूढ़ी की तरह हम लोग प्रहावी थी अब ये संचार माध्यमों के आने से क्या हुआ है कि बहुत सारी चीजों के वैज्ञानिक तथ्यों को से हम परचित हुए है और उसकी तहर तक जाने लगे हैं तो एक तो हम में समाजिक जाग रूपता आई है अपने अधिकारों के बारे में जाग रूपता आई है और हमारे समाज का विकास कैसे होना चाहिए दूसरे समाजों को हम बहुत आसानी से देखने लगे हैं संचार माध्यमुकरे जरिये हम इंटरनेट पर, अपने मुबाइल पर, टेलिवीजन पर अब हर घर में टेलिवीजन है, हर हाथ में मुबाइल है तो वो देखता है कि दूसरे समाज में कैसे विकास हो रहा है दूसरे देशों में कैसे विकास हो रहा है तो वो चाहता है कि हमारे आवे तो ये एक जागरूपता आई है इसी तरह से राजनीतिक जागरूपता आई है कि हम जिस प्रतिनिधी को चुनके भेज रहे हैं वो हमारे लिए क्या काम कर रहा हमारी सरकार हमारे लिए क्या काम कर रही है हमारे देश के लिए हमारे समाज के लिए हमारे लाके के लिए तो यह जागरुकता आई है बड़े पैमाने पर अच्छा एक तो क्या हुआ है कि संचार माध्यमों का प्रसार देखिए कि किस रूप में बहुत तेजी से हुआ बहुत इलेक्रानिक माध्यमों के आने से सुचना प्रवद्यों कि जिसको हम न्यू मीडिया कहते हैं नया संचार माध्यम जिसको कहते हैं कि अखबार एक माध्यम होता था तो अखबार चपके 24 घंटे बाद आपके घर पहुंचता था आप 24 घंटे बाद वो सूचनाय आपके पास पहुंचती थी आप पढ़ते थे उसके बारे में चर्चा करते थे अब वैसे रेडियो पर क्या होता था कि हर आदे घंटे या एक घंटे बाद बुलेटिन समचार के आते थे उसमें बहुत कम सूचनाय आप तक पहुंच पाती थी अब क्या हो गया कि पल-पल कि जो न्यू मीडिया है जब हम कहते हैं तो उसमें न्यू मीडिया में आपका एलेक्ट्रोंिक माध्यम आता है जिसमें टेलिवीजन आता है आपका इंटर्नेट मोबाइल है अब इंटर्नेट क्या है कि इंटर्नेट learn एक कोई एक माध्यम ने इंटर्नेट में बहुत सारी चीजह है जैसे आपकी वेब पत्रकारिता है उस पर चल रही है वेब वेब साइटें जो चलते हैं उस पर वेब पत्रकारिता का एक बड़ा संजाल है तो अखबार से और उससे चलके जब आप न्यू मीडिया में जो आप फेस्बुक पर आप बहुत सारी सूचनाई लेते हैं वाटसेप पर लेते हैं बहुत सारी चीजें आप यूट्यूब पर नियाम खुला है तो जो वेब पत्रकारिता में क्या होता है कि आप घर बैठे अपना एक पन्ना खोलते हैं मतलब जो आपने वेब साइट अपनी बना ली है www से या कोई फेस्बुक पर अपने अपना अकाउंट खोल लिया है या ब्लॉक खोल रिया है इस तरह से बहुत त पेणल सब्सक्राइब कर लिया है खोल लिया है अकाउंट खोल लिया है तो आप घर बैठे चलते फिरते बहुत सारी चीजें आप सूचनाएं उस पर देते रहते हैं आदान-प्रदान करते रहते हैं तो इस तरह से संचार माध्यम आप पल-पल की खबरें पल-पल की खाना या विदेशों में जो लोग जो कुछ घटित हो रहा है उसकी सूचनाएं हम तक नहीं पहुच पाती थी दो-तीन दिन बाद पहुच पाती थी या ठीक से नहीं पहुच पाती थी अब क्या हो गया कि न्यू मीडिया के आने से आप माल लिजे कि यहां फेस्बुक पर हैं आपका कोई दोस्त अमेरिका में बैठा हुआ है या उस्ट्रेलियम बैठा हुआ है कहीं बैठा हुआ है तो वह वहां जो सूचनाएं हो रहे हैं तुरंत लिख रहा है आप तक पहुच पा रहा है आप यहां लिख रहे हैं आपकी सूचना वहां ऑस्ट्रेलिया अमेरि किया जाता था जो टेप पर ये करके चलाया जाता था और टेलिविजिजन पर आप देखते थे वो सापता ही प्रोग्राम की तरह से चलते थे सब हपते में एक बार दो बार होता था ऐसे कई कर्यक्रमों की याद कर सकते हैं अब वह जमाना गया हपते भर तो क्या एक पूरे नहीं दोन Circle यह हर Wells छोब था करते था लोगों में हर समय सूचना चाहिए हर समय ho अगर ज्ञान प्राप्प करना चाहते हैं तो जाग रूख हों और वो बहुत चीज़ें जानते हैं इसमें से कि हम क्या कर रहे हैं क्या पढ़ेंगे तो क्या मिलेगा तो सिक्षार्तियों इस तरह से हमने आज ये सुचना प्रोधिगी के सुरूप और महत्तु परबाचीत की आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस परबाचीत के लिए तो मुझे उमीद है कि आप इसका जरूर लाब उठाएंगे धन्यवाद आपका